गुड़ मौर्निंग प्रियर शुरू करें सीधा बैठें मगर बिना तनाव के बैठें अपनी स्वांस पर दियान के इंद्रित करें अंदर जाती हुई स्वांस फिर बाहर जाती हुई स्वांस उन्हें जानते रहें अविर्निस होश बनाए रखें बिना कोई कामना किये स्वांस को जानते रहें न ज्यादा स्वांस चाहिए न कम स्वांस चाहिए जितनी आ रही है जितनी जा रही है उतनी चाहिए पूरे सुईकार भाव के साथ चलता रही है कर्मों का फल तो आता है चाहे हो कर्म या कर्म का तो आता है कर्म ना हो सारे कर्मों में प्रेम प्रज्याम हा दे की रादा हो कर्मों का फल तो आता है चाहे हो कर्म या कर्म ना हो सारे कर्मों में प्रेम प्रज्याम हा दे की रादा हो सारे कर्मों में प्रेम प्रज्याम हा दे की रादा हो हर कर्म का फल सुख या दुख या दुविधा तुमको देता है चाहे जो भी फल आए इश्वर को समर्पित करना है जब कर्मों की आत्मा जिन्दा है जब कर्मों की आत्मा जिन्दा है तब बनते तुम कर्मात्मा हो सारे कर्मों में प्रेम प्रज्याम हा दे की रादा हो सारे कर्मों में प्रेम प्रज्याम हा दे की रादा हो स्वांस चल रही है और इस अवस्था से प्रार्थना शुरू करेंगे हे इश्वार सभी अपना मंगल देख ले अपनी पहचान में सभी को संपूर्ण स्वास्थ्य दिखाई दे यह होना तभी संभव है जब लोगों की चेतना ऊपर उठेगी सुनहरी प्रकाश प्रत्वी से बाहर आएगा शुब्र प्रकाश प्रत्वी पर छाएगा जब सब शुब्र प्रकाश के प्रती ग्रहनशील होंगे तब सम्रुद्धी बड़ेगी स्वास्थ बड़ेगा तेज विकास होगा तेज मंगल होगा धन्यवाद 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 हुम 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 इस तरह ध्यान में सभी अंतर गुंज को मैसूस करें हिर्दैस्थान से अंतर गुंज को पहचाने ध्यान जारी रहे ध्यान प्रार्थना बीज बीज का वरक्ष सब को फल दे सब को फल दे ध्यान के अंतर जो ध्यान में बैठे रहना चाहते हैं वे ध्यान जारी रखें जो आगे के कार्य में जाना चाहते हैं वे ध्यान समाप्त करेंगे झाहते हैं जो आगे कर दो कर दो